नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. patwari bharti paper leak मामले में पुलिस को अहम सुराग हाथ लगा है। यह सुराग पुलिस को तब हाथ लगा जब गिरफ्तार हुए 8 लोगों में से 4 को पुलिस ने रिमांड पर लिया। रिमांड पर लेना मतलब उनको जेल से बाहर लाया जाता है और पुलिस उनसे गहनता के साथ, सख्ती के साथ पूछताछ करती है। जो लोक सेवा आयोग के ज्वाइंट सेक्रेटरी रहे हैं संजीव चतुर्वेदी, उनके 3 साथियों को पुलिस अपने साथ ले गई। उनसे सख्ती से उन्होंने पूछताछ की और पता चला कि इस मामले के तार बीजेपी के नेता से भी जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब अंदरूनी सूत्र ये बता रहे हैं कि जांच पूरी होने तक पुलिस या एसआईटी ठोस सबूत इकट्ठे कर रही है और जब वो उसके पास आ जाएंगे तो बीजेपी के नेता को गिरफ्तार किया जा सकता है। संजीव चतुर्वेदी को लगातार उसके ठिकानों पर ले जाया जा रहा है। जो इक्विपमेंट्स यूज किए गए हैं उन्हें जब्त कर कोर्ट में पेश किया जा रहा है और यह पता लगाने की भी कोशिश पुलिस कर रही है कि संजीव चतुर्वेदी का साथ इस पूरे गड़बड़ झाले में आयोग के भीतर कौन-कौन दे रहा था और आयोग के बाहर कौन लोग उनकी मदद कर रहे थे। आयोग के भीतर कौन मदद कर रहा था इसकी जानकारी तो पुलिस को अभी स्पष्ट रूप से नहीं मिली है, लेकिन आयोग के बाहर एक बीजेपी के नेता के नाम का जिक्र जरूर आ गया है। हालांकि पुलिस या एसआईटी अभी कुछ स्पष्ट रूप से बोलने से बच रही है, लेकिन ठोस सबूत मिलते ही बीजेपी के नेता की गिरफ्तारी हो सकती है। अब देखना यह है कब तक पुलिस अपनी तफ्तीश पूरी करती है, इस खेल के मास्टरमाइंड तक पुलिस पहुंच पाती है और बीजेपी का जो नेता इनके साथ संपर्क में था, इस पूरे खेल में शामिल था, उस तक, उसके गिरेबान तक पुलिस के हाथ कब पहुंच पाते हैं। और बीजेपी के लिए यह देखना काफी महत्वपूर्ण है कि ऐसे ऐसे लोग उसकी टीम में शामिल हैं। बीजेपी के ऐसे कई नेता चर्चाओं में रहे हैं जिनका भर्ती प्रकरण से वास्ता पड़ा है, भर्ती प्रकरण में उनके नाम सामने आए हैं। हाकम सिंह भी बीजेपी के शरण में ही था, इस तरीके के आरोप बीजेपी पर लगे हैं। हालांकि पेपर लीक की कहानी 2015-16 के आसपास से ही चलती आ रही है, लेकिन पब्लिक सर्विस कमीशन लोक सेवा आयोग के मामले में ये पहला ऐसा प्रकरण है जो खुलकर सामने आ गया है। कौन कौन फंसेंगे ये देखना काफी महत्वपूर्ण है। साथियों, फिलहाल के लिए इतना ही। अगली रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। नमस्कार।